Hello everyone, very good afternoon to all of you. आज के वीडियो में 13 और 14 अप्रैल दोनों दिन के करंट अफेयर कवर करेंगे। करंट अफेयर की पीडीएफ आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। मेरे टेलीग्राम का ऑफिशियल लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर मैंने दिया हुआ है। सबसे पहले बात करेंगे कल के क्वेश्चन की। मैंने आपसे सवाल यह पूछा था कि सत्य शोधक समाज की स्थापना कौन से राज्य में करी गई थी? तो दरअसल इसकी स्थापना महाराष्ट्र के अंदर पुणे में करी गई थी। अगर आपसे पूछा जाए कौन से वर्ष में करी गई थी, तो सत्य शोधक समाज की स्थापना 1873 में करी गई थी। इसके फाउंडर थे ज्योतिबा फुले। क्या नाम है? Jyotiba Phule. I am very sure आपने इनका नाम सुना होगा। अब देखिए, जो सत्य शोधक समाज है, इसकी स्थापना इस आधार पर ज्योतिबा फुले के द्वारा पुणे में करी गई थी कि जो दलित समाज है, ठीक है, जो शूद्र समाज है, उनको बराबरी का दर्जा मिल सके और उन्हें गुलामगिरी से आजादी मिल सके। इवन इतना ही नहीं, doctor B R Ambedkar Jyotiba Phule के विचारों से बहुत ज्यादा प्रभावित हुआ करते थे उस टाइम पर। तो आई होप आप में से जितने भी स्टूडेंट जिन्होंने महाराष्ट्र आंसर किया था, उन सभी का answer I am very sure बिल्कुल सही है। और जिनको नहीं पता था अब वो लोग ध्यान रखें, क्योंकि ये क्वेश्चन पहले भी एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। शुरू करते हैं करंट अफेयर। पहले कल के मतलब तेरह के कवर कर लेते हैं, फिर आज के चौदह तारीख के कवर करेंगे। ये कौन सी भारतीय फाइनेंस टेक्नोलॉजी कंपनी है जिसने हन पोखरा के साथ एक पैक्ट साइन किया है और इसके अंतर्गत नेपाल में यूपीआई पेमेंट्स को ये प्रमोट करेंगे। देखिए यहाँ पर हन का मतलब क्या है, इसको बोलते हैं होटल एसोसिएशन ऑफ नेपाल। मतलब नेपाल के अंदर जितने भी पर्यटकों के लिए होटल चलाए जाते हैं, वहां पर पेमेंट में यूपीआई पेमेंट्स को बढ़ावा देने के लिए यह है फोन पे, फोन पे ने पैक्ट साइन किया हुआ है। ध्यान रहे, पिछले साल ही भारत सरकार और नेपाल सरकार के बीच में एनपीसीआई के अंतर्गत ये पैक्ट साइन हुआ था कि भारत के जो भी यूपीआईज हैं अब उनको नेपाल के अंदर जगह बने मिलेगी और नेपाल के अंदर लगातार डिजिटल पेमेंट्स को नेपाल सरकार बढ़ावा दे रही है कि वहां पर कैश का लेन देन लगातार कम हो और लोग डिजिटली पैसे को एक से दूसरी जगह पर ट्रांजैक्शन करें। नेपाल के अंदर न्यू ईयर फेस्टिवल का आयोजन किया जा रहा है। हर साल ये त्योहार फेवा न्यू ईयर के नाम से जाना जाता है। इस बार इसकी शुरुआत 11 अप्रैल को करी गई थी और आज इसका समापन है, मतलब 14 अप्रैल को इसका समापन है। और आज बर्थ एनिवर्सरी भी है डॉक्टर बी आर अंबेडकर की, तो आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं इसकी, क्योंकि बी आर अंबेडकर की जो जयंती है वो अपने आप में पर्व के रूप में मनाई जाती है पूरे भारत भर में। उसका कारण ये है कि आज ये जो देश चल रहा है वो भारतीय संविधान से चल रहा है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया से चल रहा है। और यही वो संविधान है जो कि कहीं ना कहीं एक आम आदमी को अपनी सरकार तक चुनने की इजाजत देता है। पुराने जमाने में राजा महाराजाओं का जो टाइम हुआ करता था, उस टाइम पर।
किसी को भी सूली पर लटका दिया, किसी को भी मार दिया गया, किसी के साथ भी कुछ भी हो गया, कोई भी कानून के प्रावधान नहीं हुआ करते थे। बहुत ही लीनियंसी हुआ करती थी। तो कोई भी आज की डेट में देश चल रहा है, इतनी बड़ी अर्थव्यवस्था के रूप में उभर के निकल रहा है, तो यह जस्ट बिकॉज ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है। And being a student of government exam, आपको हमेशा कॉन्स्टिट्यूशन की रिस्पेक्ट करनी है, क्योंकि आगे चल के आप अपनी सर्विसेज में बेहतरी के साथ सर्व कर पाए, तो आपको कॉन्स्टिट्यूशन को हमेशा फेथ रखना ही होगा। शुरू करते हैं आगे के CurrentAffairs। हाल ही में क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग जारी करी गई है, जिसमें भारत की कौन सी यूनिवर्सिटी है जिसको सबसे ऊपर रैंक मिली है? तो इस बार भारत की है जेएनयू, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी, जिसको क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में भारत की नंबर वन यूनिवर्सिटी डिक्लेयर किया गया है। और दूसरे नंबर पे आईआईएम अहमदाबाद रहा। कौन सा? आईआईएम अहमदाबाद सेकंड नंबर पे। थर्ड नंबर पे आपको ध्यान रखना है, ये रहा आईआईटी बॉम्बे। अब इसी तरीके से बात करें कि वर्ल्ड में नंबर वन यूनिवर्सिटी कौन सी रही, तो ये रही एमआईटी यूएस, एमआईटी यूएस। और नंबर दो पे कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी और नंबर तीन पर ये रही ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी। तो आप ध्यान रखिएगा। हाल ही में वर्ल्ड पार्किंसन डे कौन से दिन मनाया जाता है? तो ये दिवस ग्यारह अप्रैल को मनाया गया है। अब पार्किंसन होता क्या है? देखिए, पार्किंसन एक तरीके की डिसीज है और ये ब्रेन में होने वाली डिसीज है। कोई भी व्यक्ति अगर पार्किंसन नाम की बीमारी से ग्रसित है तो आप ये समझ लीजिए इसके सिम्टम्स ये होते हैं कि उसको बोलने में प्रॉब्लम आती है, चार लोगों के बीच में वो घबराहट महसूस करता है। इतना ही नहीं, कई बार उसे पता नहीं लगता है, उसका जो बॉडी पोस्चर है वो चेंज होने लगता है, मतलब कई बार वो व्यक्ति झुक के चलने लगेगा, ठीक है, और मसल्स में बहुत ज़्यादा पेन रहता है। तो ये सारे सिम्टम्स हैं पार्किंसन नाम की बीमारी के। और पहली बार इस बीमारी की खोज करी गई थी डॉक्टर जेम्स पार्किंसन के द्वारा अठारह सौ सत्रह में, और उसके बाद पहली बार इसको मनाया गया था इस दिवस को उन्नीस सौ सत्तानवे में। तो तब से लेकर आज तक हर वर्ष ये दिवस ग्यारह अप्रैल को मनाया जाता है। इनमें से कौन सा बैंक है जो कि भारत का पहला ऐसा प्राइवेट बैंक बन गया है जिसने लक्षद्वीप में अपनी नई ब्रांच खोली है? तो यह है एचडीएफसी बैंक। और अभी तक कोई भी ऐसा भारत का प्राइवेट बैंक नहीं था जिसने लक्षद्वीप में अपनी ब्रांच के रूप में सर्व किया हो। लक्षद्वीप के अंदर अभी तक केवल सरकारी बैंक ही हुआ करते थे। और वैसे आपको बता दूँ, एचडीएफसी बैंक के जम्मू कश्मीर के अंदर भी बहुत सारे ऐसे रिमोट एरियाज हैं जहां पर पहले से ही ब्रांचेस उपलब्ध हैं। एचडीएफसी बैंक की इस टाइम पर भारत में करीब करीब इक्यासी सौ ब्रांचेस हैं। एचडीएफसी की स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई और इसके सीईओ हैं शशिधर जगदीशन। कौन है? शशिधर जगदीशन। और लक्षद्वीप में इस टाइम पे एडमिनिस्ट्रेटर कौन है? ये हैं प्रफुल्ल पटेल, काफी टाइम से हैं ये। लक्षद्वीप की कैपिटल है कावारती। क्या बोलते हैं इसे? कावारती।
खनिज विदेश इंडिया लिमिटेड, जो कि भारत सरकार का एक संस्थान है, और इनके साथ सी एस I R, जिसको बोलते हैं council of scientific and industrial research, इन दोनों के बीच में किस चीज को लेकर पैक्ट साइन किया गया है? तो दोनों ने आपस में पैक्ट साइन किया है technical and knowledge cooperation for critical minerals को लेकर। देखिए, इस एमओयू का मेन उद्देश्य ये है कि ऐसे मिनरल्स जो कि बहुत ही मुश्किल से पाए जाते हैं जमीन के नीचे, ठीक है, उन मिनरल्स के ऊपर रिसर्च एंड डेवलपमेंट करना और साथ में दोनों टेक्निकल नॉलेज भी शेयर करेंगे एक दूसरे से, ताकि इस तरीके के मिनरल्स को पाए जाने में और बेहतरी हो सके, इस तरीके के मिनरल्स को हम जमीन में खोद के और अच्छी तरीके से निकाल पाएं, आने वाले समय में उनका उत्पादन कर पाएं। हाल ही में ये कौन है जिनका चौरानवे वर्ष की उम्र में निधन हो गया है और नोबेल प्राइज से सम्मानित किया जा चुके थे और इनके द्वारा गॉड पार्टिकल थियरी का कंसेप्ट भी दिया गया था। तो ये नोबेल प्राइज विनर हैं पीटर हिग्स। तो 94 की एज में इनका निधन हो गया। और आपको बता दूं, ये फिजिसिस्ट थे और फिजिक्स के क्षेत्र में ही इनको साल 2013 में नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया था। और इन्होंने ये कंसेप्ट दिया था कि जैसे ज्योग्राफी में आप पढ़ते हो ना, सोलर सिस्टम में बिग बैंग थियरी आप पढ़ते हो, जिसमें ये बताया गया है कि किस तरीके से करोड़ों वर्ष पहले यूनिवर्स की उत्पत्ति हुई। एक ऑब्जेक्ट था जिसको हम लोग सुपरनोवा के नाम से जानते हैं और उसमें ब्लास्ट होता है, तब जाकर ये पूरा ब्रह्मांड बनता है। तो दरअसल इन्होंने ये कंसेप्ट दिया था कि बिग बैंग थियरी के बाद किस तरीके से वो कण आपस में जुड़ने लगे, किस तरीके से वो एक रेखा के अंतर्गत आने लगे और धीमे-धीमे करके इस ब्रह्मांड के अंदर उत्पत्ति हुई पूरे सोलर सिस्टम की। तो ये कंसेप्ट इनके द्वारा दिया गया था, जिसकी वजह से 2013 में सम्मानित भी किए गए थे। क्या बता सकते हो नोबेल प्राइज की शुरुआत कौन से वर्ष में हुई थी? चलिए मैं बताता हूं, 1901 में हुई थी, ध्यान रखिएगा। ये कौन सा हॉस्पिटल है जिसको 2024 के बेस्ट साइंटिफिक पोस्टर अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो यह है डॉक्टर अग्रवाल आई हॉस्पिटल। इनको सम्मानित किया गया है आई सर्जरी के क्षेत्र में बेहतर कार्य करने के लिए। डॉक्टर अग्रवाल नेत्र अस्पताल जो है, इन्होंने पिछले सत्र में जिस तरीके के आईज के 100% सक्सेसफुल ऑपरेशंस किए हुए हैं, जिसके लिए इनको साइंटिफिक पोस्टर अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ये कौन है जो कि विप्रो की एक यूनिट है जिसका नाम है अमेरिकास वन। तो ये विप्रो की स्ट्रैटेजिक मार्केट को बढ़ावा देने के लिए एक यूनिट है। इसके नए सीईओ कौन बनाए गए हैं? तो अब से इसके नए सीईओ होंगे मलय जोशी। वैसे मैं आपको बता दूं, विप्रो के जो पुराने सीईओ थे, अभी तो हाल ही में विप्रो के सीईओ बदल गए हैं और आपको इनका नाम भी पता होना चाहिए क्योंकि एक सप्ताह पहले ही मैंने आपको बताया है। तो विप्रो के जो पुराने सीईओ थे ये थे थेरी देलापोर्त, ठीक है। इनके द्वारा एक नई चीज करी गई थी। विप्रो पूरे दुनिया में सर्व करती है, तो इन्होंने क्या किया, जैसे कि नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका वाला रीजन है, तो उसके लिए अलग-अलग स्ट्रेटेजिक यूनिट बनाई। एक का नाम रखा अमेरिका वन, दूसरे का नाम रखा अमेरिका टू, जो यूरोप में सर्व करती है उस पूरी स्ट्रेटेजिक यूनिट का नाम इन्होंने यूरोप के नाम से रखा। उसी तरीके से जो साउथ एशिया में सर्व कर रही है उसको एक अलग नाम दिया, उसका नाम रखा Asia Pacific Middle East Africa. ठीक है, तो इस तरीके से अलग-अलग यूनिट इन्होंने बना दी थी। तो उसी में से एक यूनिट है अमेरिकाज वन, उसके सीईओ बनाए गए हैं मलय जोशी। विप्रो की स्थापना 1945 में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है बैंगलोर। क्या आपके दिमाग पर जोर पड़ा? मैंने आपसे जो पूछा कि विप्रो के सीईओ कुछ टाइम पहले कौन बनाए गए थे, क्या आप बता सकते हैं? वैसे आपके सामने इनका नाम लिखा हुआ है, ये है श्रीनी पालिया। कौन है? श्रीनी पालिया। भारत सरकार के द्वारा कितने ऐसी इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स बनाने वाली कंपनी है जिनको सब्सिडी दी जाएगी इलेक्ट्रिक मोबिलिटी प्रमोशन स्कीम के अंतर्गत? तो भारत सरकार ने फैसला लिया है कि पूरे भारत भर में ऐसी 11 ईवी बनाने वाली कंपनीज हैं जिनको भारत सरकार की तरफ से सब्सिडी दी जाएगी। और क्योंकि भारत सरकार 2030 तक चाहती है कि इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स भारत के टोटल मार्केट में 30% तक अपनी हिस्सेदारी रखे, मतलब कहने का यह है कि आप ये समझ लीजिए कि अगर रोड में 100 गाड़ियां चल रही हैं तो उसमें से 30 गाड़ियां इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स हों 2030 तक, ये टारगेट लेकर हम चल रहे हैं। तो यही कारण है कि इस तरीके की कंपनीज जैसे कि बजाज ऑटोमोबाइल हो गई और हीरो हो गई, ओला, महिंद्रा और एथर एनर्जी हो गई, इस तरीके की जो कंपनीज जो कि इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल बना रहे हैं उनको सब्सिडी दी जाएगी। और अगले 5 सालों के लिए 500 करोड़ की धनराशि यहाँ पर आवंटित करी गई है। ओके, माफी चाहता हूँ, अगले 5 सालों के लिए नहीं, अगले 5 महीनों के लिए 500 करोड़ की धनराशि आवंटित करी गई है। ये कौन है जिनको इंटरनेशनल नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड में भारत के लिए एक बार फिर से री इलेक्ट किया गया है हेड के रूप में? तो ये हैं जगजीत पवादिया। कौन है? जगजीत पवादिया। और ये आज से नहीं, कई साल, पूरे 10 साल होने को आए हैं जब से ये यूनाइटेड नेशंस में इंटरनेशनल नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड में भारत को रिप्रेजेंट करती आई हैं। और जगजीत पवादिया जी जो हैं ये 2015 में पहली बार यूएन में आईएनसीबी में भारत को होस्ट कर रही थी और 2015 से लेकर 20 तक पहले ये अपॉइंट करी गई और उसके बाद फिर ये 2020 से लेकर 25 तक के सत्र के लिए भी चुनी गई और अब जो इनको चुनाव किया गया है ये 2025 से लेकर 30 तक के लिए भी इनको चुन लिया गया है। तो अल्टीमेटली अगले 6 सालों तक अंतर्राष्ट्रीय नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड में भारत को रिप्रेजेंट करेंगी। और इनका चुना जाना अपने आप में बहुत ही कॉम्पिटिटिव था क्योंकि केवल 5 पोस्ट थी यूनाइटेड नेशंस के अंदर और उनके लिए 24 मेंबर कैंडिडेट खड़े थे और इनको 53 लोगों की वोटिंग में 41 वोट मिले, 41 वोट्स मिले, मतलब सबसे ज्यादा वोट इनको मिले। बहुत ही क्लियरली इन्होंने इस इलेक्शन को पास कर लिया।
यह कौन सा संस्थान है जिसके द्वारा अप्रैल से जून 2024 तक के सीजन के लिए प्री साइक्लोन एक्सरसाइज कंडक्ट करी गई है? तो इसको आईएमडी के द्वारा कंडक्ट किया गया है, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट। ध्यान रहे, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट भारत सरकार का वो विभाग है जो कि मौसम की जानकारी हमेशा रखता है और आगे के लिए मौसम को प्रिडिक्ट करने का काम भी करता है। सैटेलाइट्स के जरिए ये सारी चीजें कर पाते हैं। तो आईएमडी के द्वारा एक इस तरीके की एक्सरसाइज कंडक्ट करी गई है कि अगले तीन महीनों में भारत के वो समुद्री क्षेत्र जहां पर साइक्लोन या तूफान आने की काफी ज्यादा अंदेशा रहता है, संभावनाएं रहती हैं, वहां पर सारी तैयारियां पहले से ही हों। क्योंकि आपको बता दूं, भारत में हर साल अप्रैल से जून तक के महीनों में बहुत सारे ऐसे कोस्टल एरियाज हैं जहां पर तूफान आते रहते हैं। और आईएमडी जो है इसकी स्थापना 1875 में करी गई थी, जब ब्रिटिश इंडिया हुआ करता था। और इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली और इसके डायरेक्टर जनरल है मृत्युंजय मोहापात्रा। कौन है? मृत्युंजय मोहापात्रा। यह कौन है जो कि हाल ही में पाकिस्तान की जो पार्लियामेंट है उसके चेयरपर्सन अपॉइंट किए गए हैं? तो अब से पाकिस्तान की पार्लियामेंट के चेयरपर्सन होंगे यूसुफ रजा गिलानी। इससे पहले ये पाकिस्तान के प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं। और यहाँ पर एक चीज और ध्यान रखिएगा कि पाकिस्तान की सीनेट के चेयरपर्सन तो गिलानी हो गए, डेप्यूटी चेयरपर्सन भी अपॉइंट किए गए हैं, ये होंगे सैयद अल खान नासिर। तो दोनों का नाम आप ध्यान रखें, दोनों नए अपॉइंटमेंट हैं। और पाकिस्तान में प्रधानमंत्री हैं शहबाज शरीफ। कौन है? शहबाज शरीफ। और यहाँ के राष्ट्रपति हैं आसिफ अली जरदारी। वो सभी स्टूडेंट जो कि Static GK में किसी भी तरीके की समस्या फेस कर रहे हैं, फिर चाहे एग्जाम कोई भी हो भारत का, आप मेरी इस किताब को Static GK के लिए आज ही अमेजॉन से ऑर्डर करके अपने घर मंगा सकते हैं। इस किताब को हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेल किया है मैंने, और इस किताब का डायरेक्ट लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इस Static GK की बुक में कोई भी टॉपिक मैंने Static GK का नहीं छोड़ा है, हर एक चीज आपको टेबल की फॉर्मेट में दी हुई है। इतना ही नहीं, इसके अलावा थ्योरी के अलावा यहाँ पर 1800 से ज्यादा टीसीएस पैटर्न पर आधारित पीवाईक्यूज भी मैंने आपको दिए हुए हैं इस किताब के अंदर। ये किताब आपके लिए वन स्टॉप सॉल्यूशन है। इस किताब के अलावा Static GK आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। अगर आपने ये किताब लगा ली तो ये मान लीजिए कि एग्जाम कोई भी हो, हर एक एग्जाम में Static GK आप हंड्रेड ऑन हंड्रेड करके आएंगे। तो इस किताब की मदद से आप मैक्सिमम स्कोर कर सकते हैं। मुझे पता है Static GK की वजह से हर साल सिलेक्शन रुकते हैं। यह कौन सी कंपनी है जिसने शेल इंडिया मार्केट के साथ पैक्ट साइन किया है और इनके साथ मिलकर ये आने वाले समय में भारत भर में नए इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशंस की स्थापना करेंगे? देखिए, इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल मार्केट में चल रहे हैं तो उसके लिए चार्जिंग स्टेशंस तो होने ही चाहिए ना। जैसे कि नॉर्मल जो गाड़ियां चलती हैं उसके लिए पेट्रोल पंप्स बने हुए हैं, उसी तरीके से। तो यह है टाटा मोटर्स। आने वाले पांच साल के अंदर ये पांच हजार से ज्यादा इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशंस की स्थापना भारत में जगह-जगह पर करेंगे।
ये कौन है जो कि आरबीएल बैंक के इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के रूप में अपॉइंट किए गए हैं अगले चार सालों के लिए? तो जो आपको पिक्चर में दिख रहे हैं, इनका नाम है मुरली रामकृष्णन। अब से आरबीएल बैंक के इंडिपेंडेंट डायरेक्टर यही होंगे और इमीडिएट इफेक्ट से इनको अपॉइंट किया गया है। आरबीएल बैंक, जिसको रत्नाकर बैंक लिमिटेड के नाम से भी जाना जाता है, इस बैंक की स्थापना 1943 में करी गई थी। हेडक्वार्टर है इसका मुंबई। और जो रामकृष्णन जी हैं, इनको बैंकिंग सेक्टर में सैंतीस साल का एक्सपीरियंस है, मतलब लगभग चार दशकों का एक्सपीरियंस है, जिसमें से 20 साल इन्होंने आईसीआईसीआई बैंक में बिताए हुए हैं। अंतर्राष्ट्रीय मानव अंतरिक्ष उड़ान दिवस कौन से दिन मनाया जाता है? अंग्रेजी में बोले तो international day of human space flight day, यह दिवस मनाया जाता है 12 अप्रैल को। और इस बार 2024 की इसकी थीम थी एनकरेज साइंटिफिक क्यूरियोसिटी। देखिए 12 अप्रैल को ही ये क्यों मनाया जाता है, उसका कारण है 1961 में 12 अप्रैल के दिन रशिया के द्वारा यूरी गागरिन जो हैं, ये पहले ऐसे एस्ट्रोनॉट थे जो कि स्पेस में भेजे गए थे, ठीक है। इस वजह से यह दिवस international day of human space flight के रूप में 12 अप्रैल को ही मनाया जाता है हर साल। यह कौन सा देश है जिसको पहली बार सिट्रॉन कंपनी के द्वारा ईवी गाड़ियाँ बनाकर एक्सपोर्ट करी गई हैं, और खास बात यह है कि यह भारत से एक्सपोर्ट करी गई हैं। इन गाड़ियों को सिट्रॉन नाम की कंपनी ने भारत से बनाया है। इनकी सारी manufacturing make in India project के अंतर्गत करी गई है भारत से। सिट्रॉन वैसे तो एक फ्रेंच कंपनी है, फ्रेंच ऑटोमोबाइल है, और इन्होंने इंडोनेशिया के लिए पहला अपना स्टॉक रवाना किया है और 500 गाड़ियाँ बनाकर इन्होंने भेजी हुई हैं। मतलब आप ये समझ लीजिए, सिट्रॉन एक फ्रेंच ऑटोमोबाइल कंपनी है, लेकिन ये मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट का हिस्सा बने हैं और इन्होंने तीन साल पहले भारत में सिट्रॉन गाड़ियों को बनाने के लिए मैन्युफैक्चरिंग यूनिट डाली थी और अब ये गाड़ियाँ बनकर तैयार हैं, तो इनको एक्सपोर्ट भी किया गया है भारत के ही पोर्ट से। कौन से पोर्ट से? चेन्नई पोर्ट से इसको निकाला गया है इंडोनेशिया के लिए। तो ये अपने आप में कहीं ना कहीं विश्व भर में मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट के डंके को बजाएगा और ये कहीं ना कहीं हमारे देश को डेवलप्ड बनाने में भी बहुत तेजी से मदद करेगा। इस तरीके की जब ऑटोमोबाइल के क्षेत्र में गाड़ियों को या फिर अदर मैकेनिज्म को जब हम भारत से ही एक्सपोर्ट करेंगे, तब जाकर इंटरनेशनल मार्केट में भारत की पैठ और आगे बढ़ेगी। इंडोनेशिया में क्या आप जानते हैं सरकार किसकी है, यहाँ के राष्ट्रपति कौन है? अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। और जो सिट्रॉन कंपनी है, इसकी स्थापना सन 1919 में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है पेरिस। एसओएफ, एसओएफ का फुल फॉर्म है association of summer Olympics international federation. नए प्रेसिडेंट कौन बनाए गए हैं इसके? तो इनको चुना गया है और इनका नाम क्या है? इंगमार दीवोस। क्या नाम है? इंगमार दीवोस। अब से नए प्रेसिडेंट होंगे association of summer Olympics international के। और इन्होंने जिनकी जगह ली है उनका नाम है फ्रांसिस्को रिकी।
ये कौन है जिनको हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की तरफ से South Asian person of the year declare किया गया है? तो ये भारतीय मूल की हैं और इनका नाम है अवंतिका वंदनपु। क्या नाम है? अवंतिका वंदनपु। अब ये हैं कौन? देखिए, ये एक एक्ट्रेस हैं और ये इंटरनेशनल और नेशनल दोनों कैटेगरी में काम करती आई हैं और उम्र से ये बहुत ज़्यादा नहीं है। इतनी कम उम्र में एक्टिंग के क्षेत्र में इन्होंने बहुत बड़े-बड़े प्लेटफॉर्म्स में सर्व कर लिया है। इवन इतना ही नहीं, हॉलीवुड का जो डिज्नी प्लेटफॉर्म है उसमें भी ये एक मूवी कर चुकी हैं जिसका नाम था स्पिन, और ये मूवी 2021 में आई थी। उसके बाद नेटफ्लिक्स में भी ये काम कर चुकी हैं। नेटफ्लिक्स में एक सीरीज आई थी जिसका नाम है सीनियर ईयर, ये 2022 में आई है, उसमें भी काम कर चुकी हैं। तो एक तरीके से अभिनेत्री ऐसा इंटरनेशनल वे में इन्हें कंसीडर किया गया है और इतनी कम उम्र में इतने अचीवमेंट्स के लिए South Asian person of the year declare किया है हार्वर्ड यूनिवर्सिटी ने। अच्छा, क्या आप बता सकते हो, मैंने आपको बताया भी था तीन दिन पहले, यह कौन सा संस्थान है जिसको अमेरिका के द्वारा यूएस स्पेस एक्सप्लोरेशन अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो यह है इसरो। ठीक है, चंद्रयान थ्री की सफलता के लिए यूएस स्पेस एक्सप्लोरेशन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। सुप्रीम कोर्ट से रिटायर हो चुके हैं ये और अब नेशनल जुडिशियल एकेडमी के हेड के रूप में अपॉइंट किए गए हैं। क्या नाम है इनका? यह है न्यायमूर्ति अनिरुद्ध बोस और सुप्रीम कोर्ट से 2019 में रिटायर हो चुके हैं। अब नेशनल जुडिशियल एकेडमी में सर्व करेंगे हेड के रूप में। नेशनल जुडिशियल एकेडमी वो संस्थान है जो कि भारत के जो जजेस हैं उनकी ट्रेनिंग कराने का काम करता है। मतलब जो जजेस होते हैं उनकी ट्रेनिंग यहीं पर होती है, चाहे फिर वो हाई कोर्ट में जाने वाले जजेस हों या सुप्रीम कोर्ट में। और जो नेशनल जुडिशियल एकेडमी के हेड का अपॉइंटमेंट है ये चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के द्वारा किया जाता है। तो इनका अपॉइंटमेंट डी वाई चंद्रचूड़ के द्वारा किया गया है। अगर अनिरुद्ध बोस जी की बात करें तो पहले ये कलकत्ता हाई कोर्ट में लॉयर के रूप में प्रैक्टिस करते थे। इन्होंने 19 साल लॉयर के रूप में प्रैक्टिस करी, उसके बाद जाकर ये हाई कोर्ट में जज बने और तब जाकर ये सुप्रीम कोर्ट में फिर जज बने थे और 2019 में सुप्रीम कोर्ट के जज की भूमिका से ही रिटायर हुए थे। नेशनल जुडिशियल एकेडमी की स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है भोपाल। हाल ही में एक डेटा रिलीज किया गया है जिसमें बताया गया है कि डिजिटल सर्विसेज जो हैं उनको एक्सपोर्ट करने में भारत ने कौन सी रैंक सिक्योर करी है। तो ये डेटा डब्ल्यूटीओ के द्वारा जारी किया गया है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। इस डेटा में बताया गया है, देखिए दो तरीके की सर्विस होती है, एक तो फिजिकल सर्विसेज होती हैं और दूसरी होती हैं डिजिटल सर्विसेज। फिजिकल जैसे मान लीजिए कि क्रिकेट के बैट भारत में बन रहे हैं तो वो एक्सपोर्ट आप कर रहे हो, तो ये फिजिकल चीज है जिसे आप टच कर सकते हो, राइट। जैसे कि मान लीजिए भारत में एमआरएफ कंपनी टायर बना रही है, तो ये भी क्या है, फिजिकल चीज है, इसको दुनिया में आप एक्सपोर्ट कर सकते हो। दूसरी चीजें आ जाती हैं डिजिटली जिनको एक्सपोर्ट किया जाता है, जिन्हें आप टच नहीं कर सकते। एग्जाम्पल सॉफ्टवेयर्स, ठीक है। तो सॉफ्टवेयर जैसे कि टीसीएस बना रही है या विप्रो बना रही है, इन्फोसिस बना रही है, तो ये सॉफ्टवेयर सर्विसेज जो एक्सपोर्ट कर रहे हैं। इसमें और भी कई तरीके की सर्विसेज आ जाती हैं, जैसे कि ऑनलाइन एजुकेशन हो गई, गेमिंग हो गया, म्यूजिक एंड वीडियो की स्ट्रीमिंग्स हो गई, तो ये सारी चीजें आ जाती हैं डिजिटल सर्विसेज में। तो इसमें भारत ने चौथे नंबर पे अपनी रैंक सिक्योर करी है। दुनिया में भारत चौथे नंबर का वो देश है जो कि सबसे ज्यादा डिजिटल सर्विसेज को एक्सपोर्ट करता है, और भारत ने इसमें हाल ही में जर्मनी को पछाड़ दिया है। जर्मनी पाँचवें नंबर पे अब है। नंबर वन पे अमेरिका है सबसे आगे, नंबर दो पे ब्रिटेन है और नंबर तीन पे है आयरलैंड। ठीक है, केवल ये तीन देश हैं भारत से आगे डिजिटल सर्विसेज में। ये कौन है जिनको 2024 के John Dukes Canada Gardiner global health award से सम्मानित किया गया है, क्योंकि डिसीज के क्षेत्र में जो इन्होंने रिसर्च एंड डेवलपमेंट करी है। तो जो आपको पिक्चर में दिखाई दे रही हैं ये है डॉक्टर गगनदीप कांग, भारतीय मूल की हैं। अब ये है कौन मैं आपको समझा देता हूं। माइक्रोसॉफ्ट के फाउंडर बिल गेट्स जो हैं, तो बिल गेट्स और उनकी पत्नी मलिंदा गेट्स दोनों मिलकर भारत में एक एनजीओ चलाते हैं जिसका नाम है Bill and Melinda Gates Foundation. इस एनजीओ की हेड है डॉक्टर गगनदीप कांग। और इन्होंने देखिए आमतौर पर बच्चों में एक बहुत ही कॉमन डिसीज होती है उनकी आंतों को लेकर। बच्चों की आंतों में बहुत प्रॉब्लम रहती है क्योंकि बच्चों की आंतें उस तरीके से डेवलप नहीं हुई होती हैं और अगर वो थोड़ा भी जंक फूड खा लेते हैं तो उनको प्रॉब्लम होने लगती है। तो आंतों के ऊपर इन्होंने रिसर्च करी हुई है। इवन आप बोल सकते हो इंटेस्टाइन से जुड़ी हुई बच्चों में जो कॉमन डिसीज है उसके ऊपर इन्होंने बहुत सारे लेख लिखे हुए हैं एंड रिसर्च एंड डेवलपमेंट किया है, जिसके लिए इनको जॉन डक्स अवार्ड से सम्मानित किया गया है। हाल ही में वर्ल्ड साइबर क्राइम इंडेक्स में भारत ने कौन सी रैंक सिक्योर करी है? तो दुनिया भर में साइबर क्राइम इंडेक्स में भारत की रैंक रही है दसवीं। मतलब आप बोल सकते हो दुनिया में भारत दसवें नंबर का वो देश है जहां पर सबसे ज्यादा साइबर क्राइम होते हैं। नंबर वन पे कौन रहा? नंबर वन पे है रूस, रशिया सबसे ज्यादा साइबर क्राइम से ग्रसित है, यहीं पर होते हैं सबसे ज्यादा साइबर क्राइम। और नंबर दो पर है यूक्रेन और नंबर तीन पर है चाइना। बाकी टेबल मैंने आपको पीडीएफ में दे रखी है, वो आप टेलीग्राम से डाउनलोड कर लीजिएगा। टेलीग्राम का ऑफिशियल लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आप मेरा टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं। ये कौन से दो देश हैं जिन्होंने टैक्स ट्रीटी को एक बार फिर से रिवाइज किया है, मतलब कर संधि को एक बार फिर से संशोधित किया है ताकि टैक्स में चोरी ना होने पाए। तो भारत ने मॉरिशस के साथ अपना जो टैक्स ट्रीटी है उसको एक बार फिर से रिवाइज किया है। और देखिए इसमें एक नया क्लॉज डाल दिया गया है। अब ये क्लॉज डाला गया है कि जैसे देखिए मॉरिशस और भारत आपस में व्यापार करते हैं, दोनों एक दूसरे को कुछ ना कुछ वस्तुएं बेचने का काम करते हैं और जिससे कि दोनों की आमदनी होती है, ट्रेड होता है दोनों देशों के बीच में। अब देखिए है क्या कि इसमें कई बार पोर्ट्स में लोग टैक्स की चोरी करने का काम करते हैं। तो इसमें यह क्लॉज डाला गया है कि जैसे कि मान लीजिए मॉरिशस में कोई भी टैक्स की चोरी होती हुई पाई गई जो कि वस्तु भारत के द्वारा मॉरिशस के लिए भेजी गई है, तो अगर ऐसी कोई भी चीज टैक्स चोरी में पाई गई।
तो भारत अपनी तरफ से जितने भी सब्सिडीज देता है उनको खत्म कर देगा। और सेम मॉरिशस के लिए कि मॉरिशस के द्वारा भेजा गया कोई भी कंसाइनमेंट है वो अगर भारत में किसी भी तरीके से टैक्स चोरी में कंसीडर किया गया या ऐसा कोई केस सामने आया तो मॉरिशस अपनी तरफ से सारी सब्सिडी खत्म कर देगा, राइट। और मॉरिशस की कैपिटल क्या है? पोर्ट लुइस। क्या बोलते हैं इसको? पोर्ट लुइस। यहाँ के प्रधानमंत्री हैं प्रविंद जुगनौत। क्या नाम है? प्रविंद जुगनौत। भारतीय सेना के की जो त्रिशक्ति कॉर्प्स यूनिट है, इनके द्वारा एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण कहाँ पर किया गया है? तो इंडियन आर्मी ने इस मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण सिक्किम में किया है। और खास बात यह है कि समुद्री तल से सत्रह हजार फीट की ऊंचाई पर यह एक्सरसाइज कंडक्ट करी गई है। और ये शॉर्ट रेंज की, अ, मिसाइल्स हैं जिनको शॉर्ट या आप बोल सकते हो स्मॉल व्हीकल से ही ट्रिगर किया जा सकता है। और खास बात इनकी यह है कि ये केवल एक बार टारगेट को लॉक कर लेती हैं और उसके बाद टारपीडो की तरह उसका पीछा करते हुए डायरेक्टली जाकर टैंक को ध्वस्त करने में माहिर है। तो यहाँ पर जो इसकी थीम रखी गई थी वो रखी गई थी एक मिसाइल एक टैंक, कि एक टैंक के लिए एक ये शॉर्ट मिसाइल ही काफी है। और सिक्किम में इस टाइम पे मुख्यमंत्री हैं पी एस तमांग। क्या नाम है? पी एस तमांग। और यहाँ के जो गवर्नर हैं ये हैं लक्ष्मण प्रसाद आचार्य, एल पी आचार्य। अब मेरा आज का सवाल आपसे, आप में से कितने लोग बता सकते हैं काजीरंगा नेशनल पार्क जो है इसको यूनेस्को के द्वारा वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया था कौन से वर्ष में? कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए, देखूँ आपको कितना याद है। और बहुत ही बेसिक सा ये क्वेश्चन है। नवरात्र का आप फायदा उठा सकते हैं इस महोत्सव में। यूज कोड नवरात्रि 50, इस कोड का आप यूज करके मेरा जीएस जीके का foundation batch exam engine app से अवेल कर सकते हैं आधे दामों पर। और नवरात्रि में आप एग्जाम इंजन ऐप से कोई भी बैच परचेज कर सकते हैं सिर्फ आधे दामों पर, 50% का फ्लैट ऑफ है। अगर आप इस बार का सीपीओ, एमटीएस या सीएचएसएल देने जा रहे हैं तो उसके लिए स्पेशल डुओ बैच भी मैंने लॉन्च किया है, जिसमें जीएस जीके कंप्लीट कवर है और रीजनिंग भी कंप्लीट कवर है। आपको पता ही है रीजनिंग मैक्सिमम आपके ये मान के चलिए कि 50 में से 45 से ऊपर होने चाहिए तब जाकर मेरिट बनेगी। तो इसमें कोई भी टॉपिक आपका छूटा हुआ नहीं है। साथ में जीएस जीके जो है ये भी आपकी कंप्लीट है। History, polity, geography, science, economics, computer. आप चाहे हिंदी मीडियम हो, इंग्लिश मीडियम हो, आपको पता ही है, आप मुझसे यूट्यूब में पढ़ते हो, आपको आसानी से मेरी क्लासेस समझ आती हैं। इवन इस फाउंडेशन बैच में थ्योरी क्लासेस के अलावा वन लाइनर क्रैश कोर्स भी है और साथ में पिछले 5 सालों के पीवाईक्यूज भी मैंने कवर किए हुए हैं। इस बैच का डायरेक्ट लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। अदरवाइज आप एग्जाम इंजन एप्लीकेशन में भी जाके इसे डायरेक्टली भी परचेज कर सकते हैं। आज की बात यहीं तक रहेगी। Thank you so much, have a nice day, take care, bye bye. आपका दिन मंगलमय हो।